अभिशेक बच्चन ने अपना 43 वाँ जनब दिन मनाया अभिशेक के जनब दिन के अफसर पर उनके फैंस और बॉलिवुड के तमाम सालिब्रिटीज ने उने शुब काम नहीं दी वैसे दो अभिशेक के जनब दिन को लेकर बच्चन परिवार ने हमेशाएका अलग ही क्रीज देखने को मिलता है लेकिन इस बार अभिशेक के जनब दिन को बहुत खास बनाने के लिए वाईफ और एक्ट्रेस एश्रे राई ने जो किया सभी फैंस को काफी पसंद आया बारती जन्ता पार्टी के नेता और वरिष्ट वकील नलिन कोली का कहना है कि CJI की बेंच ने कोल करता कि पुलिस आयुक्त को CBI के सामने पेश होने और CBI के साथ चार्च में सायोग करने का अदेश दिया है सुप्रीम कोड ने यह भी कहा है कि अभी कठोर कदम नहीं उठाया जाएगा सुप्रीम कोड ने कहा है कि आखिर राजी कुमार को CBI के सामने पेश होने में दिक्कत क्या है हलाकि तीन जजो की बेंच ने साफ किया है कि राजी कुमार की गिरफतारी नहीं होगी राजी कुमार को में घाले के शिलॉंग से सीबी आई के समक्ष एक तठस्ते स्थान पर पेश होना होगा राश्टपती ब्रवन का परसिद मुगल गाडन 6 फरवरी से 10 मार्थ तक आम जनता के लिए खोला जाएगा अपने शांत वादावर्ण और हर्याली के लिए लोग प्रिये मुगल गाडन इस बार 70 किस्मों के खूप सुरत फूलों खास और से निदरलैंड और जापान से आदित फूलों के साथ लोगों का स्वागत करने के लिए तैयार है राष्टपती भवन को ब्रेटिश वास्तुकार एडवर्ड लुटियन्स ने डिजाइन किया था राष्टपती भवन का 15 एकड में फ्यालाई है बगीजा वार्शिक उद्ध्यान और सब के लिए खोला जाएगा जो राष्टपती भवन के एक पुरानी परंपरा है राष्ट किसम के पौधे 300 तरहां के बोंजाई और 10,000 से जादा ट्यूलिप्स देख सकते हैं तुबह 9 वजी से शाम 4 वे तक यहां आपको गेट नंबर 35 नॉर्थ अवेन्यू साइट से एंट्री मिलेगी राष्टपती भवन की वेबसाइट पर आप अंदर जाने के लिए बुकिंग करा सकते हैं इसे आप लंबी 9 लगाने से बच सकेंगे बुकिंग के लिए राष्टपती भवन की वेबसाइट rb.nic.in पर जा सकते हैं या रंग बिरंगे फूलों वाले कई गाडन है जो आपके नजरों को ठामे रखेंगे 2019 के लोगसभा चुनावों को देखते हुए आज आलंदर के नकोदर और गोराय में इस मौके पर पार्टी वर्कर्स की समस्यां को सुना गया इस मौके पर सुकवीर बादल ने कहा कि दो साल पहले पंजाब में गलत वायदे करके सब्ता में आ गए और अकाली दल के बारे में दुश परचार किया लेकिन आज कॉंग्रेस की बातें गलत साबित हुई है इस मौके पर सुकवीर बादल ने कहा कि उनकी सेरकार दरा आम लोगों को दीयूघी सहूलतों को खतम किया जा रहा है और शिरोमान अकाली दल के वर्करस पर गलत रीके से पर्क्षे किया जा रहे है वही सुक्बीर बादल ने कहा कि अव्वे पंजामे 13 की 13 सी जीत कर बापसाएंगे सुक्बीर बादल ने कहा कि केदरी सरकार को छोटे किसानों को 6000 प्रती वर्ष की राशी को दूगना करना चाहिए और ये खजाना केद मज़ूरों पर भी लावू होना चाहिए वही किसानों के बारे में कैप्टन द्वारा केगे ट्वीट को लेकर कहा कि कैप्टन सरकार ट्वीट नहीं करते बलकि सभी उनके ऑफिसर्स ही करते है वेस्ट बंगॉल में सीबी आई के विवाद को लेकर सुक दिये ने का आकिया देश के डेमोक्रेटिव और पेडरल धांचे पर घहरी जोट है और वो इसकी निंदा करते है क्या पंजाब सरकार का गड़ित और साइंस अंग्रेज में पढ़ाने का फैसला सही है पंजाब आम आद्मी पार्टी ने सरकारी स्कूलों में छटी से नौमी तक गड़ित और विज्ञान विशे पंजाबी की वज़ाए अंग्रेज में पढ़ाये जाने वारे समन्दी फैसले को मातर भाशा विरोधी फैसला करार दिया है इस सवाल के जबा में सुकूबीर बादल ने कहा है कि पंजाब में पंजाब सरकार पॉलिटिकल लीडर्स चला रही है और मुख्य मंतरी तो सो रहे है